जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ABC COACHING यूट्यूब चैनल में। जितने भी विद्यार्थी इस वर्ष मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं तो आप सभी के लिए यह वीडियो अंत तक देखना बहुत ज़रूरी है। आप सभी के लिए यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे क्लास टेंथ की मैथ सब्जेक्ट के जो है मोस्ट vvi important question बताने वाला हूँ, देखने वाले हैं, जो कि आप सभी को बोर्ड परीक्षा देने से पहले एक बार ज़रूर देख लेनी है और बताए गए सभी क्वेश्चन को आप लोगों को अच्छे से जो है सॉल्व करना है और जितना हो सके उतना जो है आप लोग जो है इसे रिवीजन भी करते जाएंगे। अगर बार बार आप लोग रिवीजन करेंगे तो आपकी जो तैयारी है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगी, बूस्ट हो जाएगा और आपके अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आप जो है बोर्ड की परीक्षा में एक ज़रा सा भी कोताही नहीं करेंगे और समय रहते हुए सभी क्वेश्चन का आप लोग जो है पूरी तरह से अच्छे से जो है सॉल्व कर लेंगे, हल कर लेंगे और आपके अंदर जो डर है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। और दोस्तों, अगर आपने टारगेट रखा है कि मैं प्रत्येक सब्जेक्ट में जो है यानी कि हर एक विषय पर जो है 90 प्लस अंक लाना है, तो आप लोग जो है मेहनत करना अभी से शुरू कर दीजिए। अगर आपकी तैयारी अभी जीरो परसेंट है तो अभी के अभी जो है भिड़ जाइए, ठान लीजिए कि इस बार भी आप लोग जो है बोर्ड की परीक्षा में टॉपर करेंगे। और मैं जिस तरीके से आप लोगों को जो है, जो है लगातार जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूँ, गेसेस क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो सभी के जो है पीडीएफ भी टेलीग्राम पर उपलब्ध उपलब्ध करा दिया गया है। और दोस्तों, मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, मैं जानता हूं कि इनमें से कई सारे ऐसे विद्यार्थी होंगे जो कि अभी तक जो है कुछ भी तैयारी नहीं किए हैं। तो दोस्तों, अभी से जो है आप लोग जो है तैयारी में लग जाइए। देखिए, जो है पेड क्लासेस भी कराए कराया गया था, फ्री क्लासेस भी हो रहा है। पेड क्लास में बहुत सारे विद्यार्थी जुड़े थे और जिसमें कि सभी का जो है पूरी तरह से कोर्स जो है कंप्लीट हो चुकी है, उसका सिर्फ रिविजन चल रहा है और फ्री क्लासेस अभी चालू की गई है। तो अभी आप लोग फ्री क्लास भी करना चाहते हैं तो नीचे मुझे कॉमेंट करेंगे और आप Telegram पर नहीं जुड़े हैं तो जल्द से जल्द Telegram पर जुड़ जाइए ताकि आप लोगों को पीडीएफ भी वहां से मिल पाए। और दोस्तों, आपने अभी तक जो है इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो एक लाइक ज़रूर करते हुए अपने सभी दोस्तों को शेयर भी ज़रूर करेंगे। और दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो है बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद आपके सामने एक जो है ज्वाइन बटन का पॉपअप में दिखेगा, तो उसको भी दबाकर जो है चैनल पर जो है ज्वाइन हो जाइए, आप मेंबर बन जाइए ताकि आपके सभी पीडीएफ जो है आप लोगों को जो है, जी हाँ दोस्तों, आपका सभी विषय का पीडीएफ जो आप लोगों को पूरी तरह से बिल्कुल फ्री में जो है आप लोगों को मिल जाए, गेसेस क्वेश्चन का फ्री में आप लोगों को पीडीएफ जो है मिल जाएगा। इसलिए दोस्तों आप लोग जो है चैनल को ज्वाइन भी कर लीजिएगा। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आप लोग जो है बहुत ज़्यादा कोताही करते हैं, तैयारी नहीं करते हैं, तो बशर्ते आपको अब तैयारी करनी होगी। आप जो है मन में ठान लीजिए और जितना भी मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ ना, जितना भी बता रहा हूँ, उन सभी को आप लोग अच्छे से रिवीजन करते जाइएगा। और ये मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। जी हाँ दोस्तों, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूँ कि अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं ना तो आपका जो है बोर्ड की परीक्षा में नाइन्टी प्लस अंक से कोई नहीं काट सकता है, इससे हमेशा ऊपर आप लोगों का अंक रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आप जो है इस बार भी टॉपर बन पाओगे, बशर्ते आपको मेहनत करनी होगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन जो है वास्तविक संख्या से यहाँ पे दी गई है।
जो कि यहाँ पे सिर्फ इसमें क्वेश्चन बताने वाला हूँ। अगर इसका सोल्यूशन भी आप आना चाहेंगे तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, जल्द से जल्द इसका सोल्यूशन भी ले आऊँगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है कि एक सौ छप्पन को अभाज्य गुणनखंडों की गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। ये जो काफ़ी बहुत ही ईजी सवाल है, इसको आप लोग अच्छे से कर लेंगे। इसमें जो है आप लोगों को दो नंबर मिलने वाला है, ठीक है। इस बार अगले आगा, अगले देखिए तो यहाँ पे दिया गया है किसी बहुपद पी एक्स के लिए जो है वाई पी एक्स के ग्राफ से पी एक्स के शून्यांकों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो आप लोगों का ग्राफ यहाँ पे दिख रहा होगा, इस ग्राफ को आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा। इसमें जो है पी एक्स का यहाँ पे कटान पूछा गया है कि पी एक्स जो है यानी कि एक्स अक्ष पर जो है कितने बार यहाँ पे जो है कट रही है, तो तीन बार कट रही है, तो कि इसका मान क्या हो जाएगा, पी एक्स का शून्यांक हो जाएगा तीन। तो यही आपका आंसर होगा। इसको आप लोग अच्छे से सॉल्व कीजिए, इसमें भी आपको जो है दो अंक मिलने वाला है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन दिया गया है, जांच कीजिए कि x into two x plus three equal to x square plus one एक द्विघाती समीकरण है या नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है मान निकालिए, जो कि त्रिकोणमिति से यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि मान निकालना है, एवुलेट करना है, यानी कि कॉस 48 डिग्री माइनस साइन बयालीस डिग्री, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। अगला देखिए तो यहाँ पे जो है अगला क्वेश्चन पांचवा नंबर दिया गया है, समांतर श्रेणी से एपी से यहाँ पूछा गया है। पहले यहाँ पे कह रहा है कि समांतर श्रेणी minus five minus one three and seven के लिए सर्वांतर ज्ञात कीजिए। यानी दोस्तों यहाँ पे जो दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं कि ए जो है ए वन, ए टू और ए थ्री, ए फोर, ठीक है। इसमें कहता है सार्वंतर ज्ञात कीजिए, तो सार्वंतर का फॉर्मूला होता है डी बराबर A two minus A one. यह फॉर्मूला आप लोग लगाइएगा तो आपका जो है आंसर यहाँ पे सार्वंतर जो है निकल जाएगा। इसको अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। अगला क्वेश्चन क्यों चले तो यहाँ पे देखिए छठा नंबर दिया गया है कि यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो उस वृत्त की त्रिज्या जो है ज्ञात कीजिए, ठीक है। इसको अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। अगला सवाल है सातवां नंबर की दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं जो है चार अनुपात नौ के अनुपात में है, इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट आठवां नंबर कि वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद, याद रखेंगे दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट सब सवाल मैं आप लोगों को बता रहा हूं, इनको आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं एक बार फिर से जो है इसको मैं यहाँ पे बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पे आठवां नंबर सवाल दिया गया है कि वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को जो है क्या कहते हैं। अगला सवाल है रिक्त स्थान को पूर्ति कीजिए, किसी घटना की प्रायिकता से बड़ी या उसके बराबर होती है तथा डैश से छोटी या उसके बराबर होती है। तो इस रिक्त स्थान में क्या भराया जाएगा, आप यहाँ पर जो है पूरी तरह से अच्छे से इसको सॉल्व कर लीजिएगा। और दोस्तों प्रायिकता से जो है ना तीन सवाल जो है आपका जो है दो नंबर या पूछेगा, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे और इसको अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा। और प्रायिकता वाला जो फॉर्मूला सब है ना उसको आप लोग रख लीजिएगा। चलिए अगला सवाल देखिए, यहाँ पे दसवां नंबर दिया गया है कि संचयी बारंबारता तथा वर्ग अंतराल के निम्न सीमा के बीच खींची गई आलेख का क्या नाम है। ये काफ़ी vvi सवाल है, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अगला सवाल जो यहाँ पे देखिए खंड सेक्शन बी में यहाँ पे दिया गया है, ग्यारह नंबर सवाल है।
कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा जो है छियानवे और चार सौ चार का एचसीएफ ज्ञात कीजिए। काफ़ी इजी है, छियानवे और चार सौ चार का जो है एचसीएफ जो है आप लोगों को ज्ञात करनी है अभाज्य गुणनखंड विधि के द्वारा, ठीक है। अगला सवाल है कि एक द्विघात बहुखंड बहुपद ज्ञात कीजिए। यहाँ पे एक द्विघात बहुपद है, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों द्विघात बहुपद का फॉर्मूला क्या होता है, उसका रूप होता है A X square plus B X plus C बराबर जीरो, ठीक है। इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। यहाँ पे बराबर जीरो नहीं भी दीजिएगा चलेगा, A X square plus B X plus C इसका रूप होता है। इसी रूप में आपको जो है यहाँ पे व्यक्त करना है, जिसमें कि शून्यांकों का योग और गुणनफल क्रमशः जो है जो है एक बट्टा चार एवं माइनस एक दिया गया है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि शून्यांकों का योग बराबर फॉर्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बटा ए, ठीक है, और गुणनफल का फॉर्मूला होता है अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी बटा ए। तो इसको फॉर्मू, इस फॉर्मूला को जो है आप लोग याद रखेंगे और इसी फॉर्मूला से जो है आपका यहाँ पे बहुपद का रूप आप लोगों का यहाँ पे ज्ञात होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, यहाँ पे तेरह नंबर दिया गया है कि आकृति में जो है क्यू आर बराबर जो है क्यू आर बटा क्यू एस बराबर क्यू टी बटा पी आर तथा कोण ए बराबर कोण दो है, तो दर्शाइए कि त्रिभुज पी क्यू एस समरूप जो है त्रिभुज टी क्यू आर है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखिए इस आकृति को आप लोग अच्छे से समझेंगे और इसको जो है अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे साफ साफ दिया गया है कि कोण एक जो है वो कोण दो, दो के बराबर है और यह जो है ओ ओ क्यू आर जो है यानी कि यह जो क्यू आर है यह जो है ये क्यू एस के बराबर है, ठीक है, ये क्यू एस के बराबर है, ठीक है। और कहता है कि क्यू टी जो है या क्यू टी जो है वो क्या है पी आर के बराबर है, यह पी आर के बराबर है। तो इसको आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। इसके बारे में मैंने पहले भी बताया था। यह जो है एक्सरसाइज आप लोगों का छठा का है, यानी कि त्रिभुज से रिलेटेड दिया गया है, ट्रायंगल से लिया गया है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसी से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन और भी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो इसको भी आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चौदह नंबर यहाँ पे दिया गया है कि त्रिभुज ABC में जिसका कोण बी जो है समकोण है, ए बी बराबर चौबीस सेंटीमीटर और बी सी जो है सात सेंटीमीटर है, तो कॉस सी ज्ञात कीजिए। ये काफी वीवीआई सवाल, इसको अच्छे से आप लोग रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल पंद्रह नंबर दिया है कि सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त की किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है, ठीक है, इसको अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। अगला सवाल सेक्शन सी से है, ठीक है, यहाँ पे देखें तो दिया गया है सोलह नंबर की दर्शाइए कि प्रत्येक धनात्मक समपूर्णांक दो क्यू के रूप में रूप का होता है तथा प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक दो क्यू प्लस वन यानी दो क्यू प्लस एक के रूप में होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। तो यह भी क्वेश्चन जो है वास्तविक संख्या से लिया गया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग अच्छे से बना लीजिएगा। इसी से रिलेटेड आपकी बोर्ड की परीक्षा में दिए जाएंगे, ठीक है। इसको अच्छे से आप लोग यहाँ पे बना लीजिएगा और वहाँ पे जो है सम विषम नहीं रहेगा, डायरेक्ट कहेगा कि धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक ऋणात्मक पूर्णांक है, इस तरीके से डायरेक्ट कह देगा, ठीक है। आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा। और दोस्तों ये वाला जो आपका था दर्शाइए कि अपरिमेय परिमेय वाला, उसको भी आप लोग कर लीजिएगा, जो कि यहाँ पे अथवा में दिया गया है ना, इसको आप लोग देखेंगे। और एक पॉइंट तीन में जो आपका यहाँ पे दिया गया वो वाला सवाल आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा, पूरा एक्सरसाइज आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे अथवा में क्वेश्चन दिया गया है कि दर्शाइए कि पाँच माइनस रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है, इसको आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा। अगला सवाल सत्रह नंबर है, हल कीजिए, यानी कि देखिए यहाँ पे दो समीकरण दिया गया है कि पहला है x minus Y बराबर तीन और दूसरा है x बट्टा तीन प्लस वाई बट्टा दो बराबर छः। तो ये दो समीकरण है, इसको आप जो है किसी भी विधि से आप लोग बना सकते हैं। तो विलोपन विधि, प्रत्यास्थापन विधि, ग्राफी विधि, ब्रजगुणन विधि, आप कोई भी विधि से आप लोग है इसको सॉल्व कर दीजिएगा, ठीक है। जो आपको ईजी लगे उसको आप लोग उसके अनुसार आप लोग बना दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे ये नहीं कह रहा कि आप एक ही हुआ विधि से बनाइए, प्रतिस्थापन विधि बनाइए, आपकी मर्जी। यहाँ पे कोई भी विधि से आप लोग यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, हल निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए अठारह नंबर दिया गया है कि ग्राफी विधि द्वारा हल ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे अठारह नंबर में दिया गया है कि ये ग्राफी विधि से ही आपको यहाँ पे हल करना है, ठीक है। ये ग्राफ विधि से आपको बनाना है। तो पहला समीकरण क्या है, x बराबर वाई माइनस एक और दूसरा है थ्री एक्स यानी कि तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर बारह। ये दो समीकरण दिया गया है, दोनों समीकरण को जो है ये जो 18 नंबर है इसको आप लोग ग्राफी विधि से ज्ञात करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे समीकरण फर्स्ट से, उसका बाद पूरा एक्स वाई का मान निकाल लीजिए, फिर समीकरण सेकंड से एक्स वाई का मान निकाल दीजिएगा, उसके बाद उसको जो है ग्राफ में अंकित कर दीजिएगा। और इसके लिए जो है आपको एक ग्राफ का पेज भी वहाँ पे एग्जाम में दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल उन्नीस नंबर देखें तो यहाँ पे दिया गया है कि दस और दो सौ पचास के बीच में चार के कितने गुणज हैं। यह भी जो है एपी से जो है लिया गया है, समांतर श्रेणी से लिया गया है। और इसमें क्या होगा, इसमें जरा ध्यान दीजिएगा, दस यानी कि पहला पद जो है वो दस है और अंतिम पद क्या है, ए एन जो है वो कितना है दो सौ पचास है। और यहाँ पे चार के गुणज यानी कि ठीक है, चार के गुणज कहने का मतलब ये है कि सभी के इसके, इसके दरमियान जो है चार चार इसको बढ़ाते जाइएगा और जो इसका अंक निकलेगा चार से भाग देंगे लास्ट में कितना हो जाएगा, चार दो सौ अड़तालीस आएगा, ठीक है। दो सौ अड़तालीस से ना कटेगा तो आप यहाँ तक जाएगा, इसका ए एन का मान कितना होगा दो सौ अड़तालीस और ए एन का फॉर्मूला वाला ये होता है A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला हम लगा दीजिएगा, इसका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल इसी का अथवा में आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है कि किसी एपी के प्रथम और अंतिम पद जो है क्रमशः सत्रह और तीन सौ पचास है, यदि सार्व अंतर जो है नौ है तो इनमें कितने पद हैं और इस इनका योग क्या है। यानी दोस्तों यहाँ पे आपको ए एन भी ज्ञात करनी है और आपको एस एन भी ज्ञात करना है, दोनों आपको यहाँ पे ज्ञात करना होगा, ठीक है। इसको अच्छे से सॉल्व करेंगे।
अगला क्वेश्चन है जो कि त्रिकोणमिति जो है सिद्ध करने वाला जो है, जो कि काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट और बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। एक जो तीसरा नंबर जो आप याद रखेंगे कि आपका जो है सिद्ध करने वाला में 8.4 में शायद जो है आप लोगों का तीसरा नंबर जो सवाल है और आपका पांचवा नंबर, ठीक है, पांचवा और एक वो सातवां नंबर, ये तीन सवाल आप लोग अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि यह तीन तीन सवाल में से एक तो सवाल तो आपका गारंटी है ये आने वाला है, ठीक है। चलिए अगला सवाल यहाँ पे देखिए बीसवां नंबर दिया गया कि सिद्ध कीजिए, यानी कि प्रूव that दिया गया है कि cot A minus cos A बटा cot A plus cos A बराबर कॉसेक ए माइनस वन बटा कॉसेक ए प्लस वन। इसको आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा और इसका सोल्यूशन भी जल्द ही हमारे चैनल पर जो है आने वाली है। उसके लिए जो है आप पहले से जो है चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी आप लोग ऑन करके ऑल प्लस सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल पाए। चलिए अगला देखिए यहाँ पे इक्कीस नंबर सवाल दिया गया है कि एक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए ताकि बिंदु एक्स वाई बिंदुओं सात एक और सात पाँच से समदूरस्थ है। यानी दोस्तों आप ध्यान दीजिए, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे हिंट्स देना चाहूँगा कि ये एक जो है कोई जो है एक बिंदु से कोई एक यहाँ पे ऐसे रेखा है जिसको हम मान लीजिए P और ये Q मान लेते हैं, यहाँ पे O ले लेते हैं, तो O से जो है P जो है ये क्या है बराबर है और O से Q ये पूरी तरह से जो है ये समदूरस्थ है, बराबर है, ठीक है। और इसका जो मान है यहाँ पे x और y का आपका मान ज्ञात करनी है और यहाँ पे x y का मान दिया गया है। जरा ध्यान दीजिए कि यहाँ पे x y का मान दिया है और पहला बिंदु क्या है, पहला बिंदु सात एक है और दूसरा है वो तीन पाँच है। तो ये वाला समदूरस्थ वाला जो बट्टा वाला है ना, ये दो वाला भाग यानी कि m one plus M two बट्टा टू, ये वाला आप लोग फॉर्मूला लगाइएगा तो इसका आंसर जो है पूरी तरह से निकल जाएगा और इसका संबंध भी आप लोगों को पता चल जाएगा, इसका पूरी तरह से सिद्ध हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल की ओर चलें तो यहाँ पे देखिए बाईस नंबर सवाल दिया गया है कि बिंदुओं माइनस तीन दस और छः माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु माइनस एक छः के छः किस अनुपात में विभाजित करता है। निर्देशांक ज्यामिति में अनुपातिक वा, वाला जो सूत्र है उसको आप लोग यहाँ पे लगाइएगा, आपका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल इसी का अथवा में दिया गया है कि यदि a minus पाँच सात, बी माइनस चार माइनस पाँच, सी माइनस एक माइनस छः और डी चार पाँच एक चतुर्भुज ए बी सी डी के शीर्ष शीर्ष हैं तो इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह जो है इस प्रकार का चतुर्भुज है जिसमें आपको जो है इस प्रकार से एगो जो है आपको रचना करना है जो कि विकर्ण होगा और यहाँ पे पहला त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेगा, दूसरा त्रिभुज का निकाल के जो है दोनों का आप लोग जो है जोड़ दीजिएगा तो इसका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। निर्देशांक ज्यामिति के अनुसार आप जो है त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चले तो देखिए तेईस नंबर यहाँ पे सवाल दिया गया है कि आधार आठ सेंटीमीटर तथा ऊंचाई चार सेंटीमीटर के एक सम द्विबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए और फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं इस समद्विबाहु त्रिभुज की संगत भुजाओं की एक पूर्णांक एक बट्टा दो गुणी है। तो आप जो है ना इसको अच्छे से जो है आप लोग तैयार करेंगे, क्योंकि यह जो है ये ग्यारह पॉइंट जो है दो से सब, दो सा जो है ये क्वेश्चन दिया गया है, ग्यारह पॉइंट दो का जो एक्सरसाइज है उससे ये सवाल लिया गया है और आप इसको अच्छे से जो है रचना करेंगे, ठीक है। और इसी का अथवा में और एक क्वेश्चन दिया गया है जो कि काफ़ी रिपीटेड है और ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए यहाँ पे सवाल क्या है कि पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, केंद्र से आठ सेंटीमीटर दूर स्थित एक बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा युग्म की रचना कीजिए। तो इसको आप लोग अच्छे से क्लियर कर लेंगे, अच्छे, अच्छे से इसको जो है रचना वाला रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। ग्यारह पॉइंट एक और ग्यारह पॉइंट दो का जो एक्सरसाइज है उसको आप लोग अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि इन दोनों में से जो है आप लोगों को बहुत अच्छा मार्क्स मिलने वाला है, ठीक है। चलिए अगला सवाल की ओर चलें। यहाँ पे देखिए चौबीस नंबर सवाल दिया गया है कि एक बक्से में जो है तीन नीले, दो सफ़ेद, चार लाल कंचे हैं। यदि बक्से में से एक कंचा यादृच्छिक निकाला जाता है, यानी कि बिना देखे निकाला जाता है, तो इसकी क्या प्रायिकता होगी कि वह कंचा पहला सफ़ेद है, दूसरा नीला है और तीसरा लाल है। तो इसको जो है प्रायिकता वाला फॉर्मूला मैंने जो आपको बताया था उसके अनुसार आप लोग जो है इसको निकालिएगा, ज्ञात कीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए पच्चीस नंबर दिया गया है कि त्रिज्या 21 सेंटीमीटर वाले वृत्त का चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है, ज्ञात कीजिए चाप की लंबाई, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। दोस्तों यह जो 25 नंबर वाला क्वेश्चन है यह जो है 2013 की बोर्ड की परीक्षा में पूछा गया था, 2015 की बोर्ड की परीक्षा में पूछा गया है, 2019 की बोर्ड की परीक्षा में पूछा गया है और 2022 की बोर्ड की परीक्षा में भी यह सवाल पूछा गया था। और 2022 की बोर्ड की परीक्षा में जो है यहाँ पर 60 डिग्री के बदले जो है 120 डिग्री दे दिया गया था, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं उसको भी आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। इसी में देखिए तो अगला जो है इसी का अथवा में दिया गया है जो कि काफ़ी वीवीआई है, जो कि 2013 की बोर्ड की परीक्षा में यह पूछा गया था, जिसमें यहाँ पे दिया गया है कि भुजा 4 सेंटीमीटर वाले एक वर्ग के प्रत्येक कोने से जो है एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का एक चतुर्थांश काटा गया है तथा बीच में जो है दो सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्त भी काटा गया है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इसका जो है क्षेत्रफल आप लोगों को ज्ञात करनी है, ये काफ़ी वीवीआई है, इसको आप लोग अच्छे से करेंगे। बारह पॉइंट तीन का जो है ये सवाल है, ठीक है, इसको अच्छे से सॉल्व करेंगे। और इससे रिलेटेड और एक सवाल होगा जो कि इसी के नेक्स्ट क्वेश्चन में होगा, उसको भी आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, यहाँ पे जो है काफी इंपॉर्टेंट सब है, जो कि 26 नंबर सवाल देखें, जो कि सेक्शन डी में दिया गया है कि 26 नंबर सवाल कह रहा है कि द्विघात समीकरण three x square minus five x plus two equal to zero के मूल यदि इसका अस्तित्व हो तो द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था d बराबर क्या होता है, b square minus four A C, इसी का फॉर्मूला का जो है उपयोग करेंगे, इसका आंसर निकल जाएगा। जब x का मान देखिएगा कि x बराबर जीरो या x जो है वो जीरो से छोटा है तो अब तभी जो है इसका सॉल्यूशन निकलेगा, तभी उसका जो है आपका जो है द्विघाती सूत्र का जो उपयोग है उसका करना है, उसके बाद आपका पूरी तरह से आंसर निकल जाएगा, ठीक है। और इसी का अथवा में यहाँ पे सवाल दिया गया है कि, कि दो ऐसे क्रमागत विषम धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग जो है 290 है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों आपके एग्जाम में जो है 290 के अलावा जो है 360 देगा, आपको डरना नहीं है, इसको आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। सिर्फ अंक बदलेगा और सवाल वही रहेगा। अगला सवाल देखिए 27 नंबर दिया गया है कि एक पेडस्टल, ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग सॉल्व कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यह जो है 2017 की बोर्ड की परीक्षा में दिया गया था, 2013 की बोर्ड की परीक्षा में दिया गया था, 2011 की बोर्ड की परीक्षा में भी यह पूछा गया है और 2020 के बोर्ड की परीक्षा में जो है यह मॉडल पेपर में था, ठीक है। देखिए इसको अच्छे से सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों क्वेश्चन दिया गया कि एक पेडस्टल के शिखर पर एक एक दशमलव छः मीटर ऊंची मूर्ति लगी है, भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है और उसी बिंदु से पेडस्टल के शिखर का उन्नयन कोण 45 डिग्री है, पेडस्टल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो आप लोग इसको अच्छे से करेंगे क्योंकि इसका पिक्चर इस प्रकार बनेगा बच्चों, मैं आपको यहाँ पे पिक्चर भी बना के दे देता हूँ, इस प्रकार से बनेगा, तो इसको आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। पिक्चर में बता दिया हूँ, इसको अच्छे से आप लोग कर लेना और आपकी किताब में भी यह दिया गया है 9.1 में है, ठीक है। चलिए, और इसी का देखिए अथवा में सवाल एक दिया गया है कि 7 मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है और इसके पाद का अवनमन कोण 45 डिग्री है, टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। और दोस्तों यह जो है ना, ये 2020 के बोर्ड की परीक्षा में पहले ही पूछ चुका है, इसको आप लोग अच्छे से करेंगे। दो हज़ार, दो हज़ार बीस नहीं, 2021 वाला, 2021 वाला में था और दो हज़ार बीस, अ, बाईस वाला में भी था ये, ठीक है। इसको आप लोग अच्छे से क्लियर कर लेना। चलिए अगला सवाल यहाँ पे देखिए 28 नंबर दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। तो यह दोस्तों क्या है, 2013 में भी पूछा गया है, 2015 में भी पूछा गया है और 2018 में पूछा गया था और उसके बाद 2021 में भी यह अथवा में दिया था, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से कर लेना, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए उनतीस नंबर दिया गया है कि एक खिलौना त्रिज्या जो है, एक खिलौने की त्रिज्या जो है 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है जो उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है।
इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई 15.5 सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दोस्तों यह जो है ना तेरह पॉइंट वाला जो सवाल है, ठीक है, ये उसमें जो है ये उदाहरण में ये सवाल दिया गया है, इसको आप लोग अच्छे से रख लीजिएगा। और दोस्तों इसी से रिलेटेड आपके एक्सरसाइज में भी यहाँ पे सवाल है, उसको भी आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखें, यहाँ पे अथवा में सवाल दिया गया है कि धातु की चादर से बना और ऊपर से खुला एक बर्तन के एक छिन्नक के आकार का है, जिसकी ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है तथा निचले और ऊपरी सिरों की त्रिज्याएं जो है क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है। 40 रुपया प्रति लीटर की दर से इस बर्तन को पूरा भर सकने वाले दूध का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो आप इसको भी आप लोग अच्छे से याद करेंगे, धारिता यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है, और साथ ही उसका मूल्य भी ज्ञात करने के लिए कहा गया है। चलिए अगला सवाल देखिए, तीसरा नंबर तीसवां नंबर दिया गया है कि दिए गए आंकड़ों के आंकड़ों से जो है मध्य ज्ञात कीजिए। तो मध्य आपको मध्य का फॉर्मूला आप लोग आप लोगों को बताया था, मैं आपको एक बार फिर से जो है बता देता हूँ कि मध्य का फॉर्मूला होता है सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ। तो आप इसको आप लोग जो है कर लीजिएगा और इसी के फॉर्मूले से आपको जो है मध्य यहाँ पे ज्ञात करनी है, क्योंकि वर्ग अंतराल और बारंबारता आंकड़ा पूरी तरह से यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला सवाल जो है आप लोगों का यहाँ पे अथवा में दिया गया है, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको जो है आप लोग अच्छे से क्लियर ज़रूर कीजिए करेंगे। देखिए इसी में जो है यहाँ पे अथवा में सवाल दिया गया है कि दिए गए आंकड़ों का माध्यक ज्ञात कीजिए। तो माध्यक वाला में हम बताए थे पहले कि वर्ग अंतराल ज्ञात करना है, एल ज्ञात करना है, एफ ज्ञात करना है और सी एफ ज्ञात करना है और एच ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको भी आप लोग अच्छे से कर लेंगे। और दोस्तों आप लोगों को बताया था कि माध्यक, माध्य और बहुलक में क्या संबंध है, वो वाला फॉर्मूला जो मैंने आपको दिया था उस फॉर्मूले को भी आप लोग रट लीजिएगा, आपको जो है दो नंबर में वो सवाल जो है पूछा जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आपने अभी तक जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही दोस्तों आप मुझे फेसबुक पर, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर जो है और ट्विटर पर फॉलो नहीं किया तो एक बार फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, वहाँ से आप लोग मुझसे जो है डायरेक्ट जो है क्वेश्चन कर सकते हैं। और दोस्तों आप हमारे चैनल पर जो है पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप भी इस बार बोर्ड की परीक्षा में 90% मार्क्स उठा पाएँ और बोर्ड की परीक्षा की बेहतर तैयारी आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से कर पाएँ। और दोस्तों अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक करेंगे, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। और दोस्तों चैनल पर जो है ज्वाइन बटन जो आपको दिखता है उसको भी आप लोग दबाकर चैनल को जो है ज्वाइन कर लीजिएगा। और इससे बहुत सारे प्रश्न जो है आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाएंगे और इस सिर्फ इस सेट से जो है आप लोगों को तीस प्रतिशत जो है बोर्ड की परीक्षा में प्रश्न जो है देखने को मिलेगा। और सभी प्रश्नों को आप लोगों को अच्छे से हल करना है और इसे बारी बारी से यानी कि पूरी तरह से आपको रिवीजन कर लेना है। आपके अंदर एक भी परसेंट डर नहीं होना चाहिए आपके अंदर जो है हंड्रेड परसेंट जो है कॉन्फिडेंस भरा होना चाहिए कि आप जो है बोर्ड की परीक्षा में जाओगे तो नर्वस नहीं होना है और आपको एकदम पूरी तरह से कॉन्फिडेंस से जो है आपको सभी का जो है अच्छे से जो है सॉल्यूशन देना है, अच्छे से आप लोगों को हल करना है। और मैं गारंटी के साथ कहूँगा कि रिवीजन आप अच्छे से कर लेते हैं तो टाइम रहते हुए आप लोग जो है पूरी तरह से जो है जो आपका नया पैटर्न से जो आपका एग्जाम्स लिया जाएगा उसमें आप जो है समय रहते हुए सभी का सॉल्यूशन दे देंगे, ठीक है। और दोस्तों मैं आ, हमारी आशा यही है कि आप इस बार अच्छे से अच्छा मार्क्स लाएं और अच्छे से पढ़ें, अच्छे से तैयारी करिए। चलिए दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।